Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे organic chemistry से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट objective question जो कि आपके पॉलीमर टॉपिक से रिलेटेड है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने heterocyclic compound से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट objective question को डिस्कस किया था जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए थे। तो यदि आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट Question है कि टेफ्लॉन किस मोनोमर का बहुलक यानी पॉलीमर है। आंसर है डी यानी C F two double bond C F two यानी टेट्राफ्लोरोइथाइलिन। ये Question आपसे दूसरी तरह से भी पूछ लिया जा सकता है कि टेफ्लॉन को बनाने के लिए किस मोनोमर का यूज़ किया जाता है। तो आंसर आपका यही रहेगा टेट्राफ्लोरोइथाइलिन यानी C F two double bond C F two. तो यहाँ पे आप नोट भी कर सकते हैं कि टेफ्लॉन बनाने के लिए जिस मोनोमर का यूज़ किया जाता है वो है आपका C F two double bond C F two. तो जब हम टेट्राफ्लोरोइथाइलिन जो कि एक मोनोमर है, जब ये बहुत सारे मोनोमर आपस में मिलते हैं तो आपका टेफ्लॉन यानी पॉलीटेट्राफ्लोरोइथाइलिन का फॉर्मेशन होता है, जिसे हम टेफ्लॉन कहते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा थर्मोसेटिंग बहुलक है, यानी इनमें से कौन सा थर्मोसेटिंग पॉलीमर है। तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर आपका है सी यानी बैकेलाइट। तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स क्या होते हैं इसके बारे में मैंने आपको जब पॉलीमर का क्लासिफिकेशन बताया था तब डिस्कस किया था कि थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स क्या होते हैं। तो यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो इसके बारे में हम दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं कि थर्मोसेटिंग पॉलीमर क्या होते हैं। तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स वे पॉलीमर्स होते हैं जिन्हें गर्म करने पर केमिकल चेंज के द्वारा वे कठोर पदार्थों में बदल जाते हैं। एग्जाम्पल है आपका बैकेलाइट। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट Question है कि सल्फर के साथ रबड़ को गर्म करना कहलाता है। तो आंसर है आपका बी यानी बुल्केनीकरण, यानी जब हम रबड़ को सल्फर के साथ गर्म करते हैं तो इस प्रोसेस को हम बुल्केनीकरण यानी बुल्केनाइजेशन कहते हैं। तो यदि आपने थ्योरी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा इस Question का आंसर। तो यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि जब आप नेचुरल रबड़ को पढ़ते हो तो उसमें एक टॉपिक आता है बुल्केनाइजेशन ऑफ रबड़ यानी रबड़ का बुल्केनीकरण। तो इसलिए पहले आपको थ्योरी को कवर करना चाहिए, उसके बाद ही objective question को सॉल्व करना चाहिए, जिससे कि आपको इजी लगेगा objective question को सॉल्व करना। तो यहाँ पे हमने किया क्या है, यहाँ पे हमने एक आइसोप्रीन का यूज़ किया है जो कि एक मोनोमर है, क्योंकि आइसोप्रीन मोनोमर जो होता है नेचुरल रबड़ को बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे हमने आइसोप्रीन मोनोमर की रिएक्शन सल्फर से कराई है। तो जब हम आइसोप्रीन्स को सल्फर के साथ गर्म करते हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है वो होता है बुल्केनाइज रबड़, और इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं बुल्केनाइजेशन। तो इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट है कि कृत्रिम रेयॉन है। ऑप्शन है पॉलीएस्टर, पॉलीएमाइड, पॉलीइथाइलिन या फिर पॉलीसैकेराइड। ऑप्शन है आपका डी यानी पॉलीसैकेराइड।
नेक्स्ट Question है कि नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाने में प्रयुक्त होने वाले मोनोमर होते हैं। तो आंसर है ए यानी adipic acid plus hexamethylene diamine. ये दोनों ही मोनोमर नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाने में प्रयुक्त होते हैं। फर्स्ट होता है एडिपिक एसिड एंड सेकंड है आपका हेक्सामिथाइलिन डाईएमीन। यहाँ पे आप ये नोट भी कर सकते हैं कि नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाने के लिए किस मोनोमर का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आपको सीधे सीधे हेडिंग डालनी है नायलॉन सिक्स सिक्स। आपको कुछ डिटेल में नहीं लिखना है, ये शॉर्ट नोट्स के रूप में आपको लिख लेना है कि नायलॉन सिक्स सिक्स के लिए जो मोनोमर का यूज़ किया जाता है वो है hexamethylene diamine and adipic acid. इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिएक्शन भी दिखाई गई है, क्योंकि जब हम hexamethylene diamine and adipic acid को गर्म करते हैं तो हमारे जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है वो होता है नायलॉन सिक्स सिक्स। आपको कुछ ज़्यादा नहीं लिखना है, शॉर्ट नोट्स में उतना ही लिखना है जितना आपका एग्जाम में पूछा जाता है। तो बस आपको यही याद रखना है कि नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाने के लिए किस मोनोमर का यूज़ किया जाता है। ये मैंने आपको रिएक्शन दिखा दी है कि किस प्रकार से ये रिएक्शन होती है, वरना आपका जो एग्जाम में Question आता है वो इस मोनोमर ही पूछा जाता है कि नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाने के लिए किस मोनोमर का यूज़ किया जाता है। तो आपको इन दोनों मोनोमर के नाम याद होने चाहिए। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट है कि ब्यूटाडाइन के बहुलीकरण यानी पॉलीमराइजेशन से प्राप्त होता है, यानी जब हम ब्यूटाडाइन का पॉलीमराइजेशन करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है। ऑप्शन है पॉलीएथीन, पॉलीएमाइड, ब्यूना एन या फिर पॉलीब्यूटाडाइन रबड़। तो आंसर है आपका डी यानी पॉलीब्यूटाडाइन रबड़। नेक्स्ट Question है कि इनमें से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है, यानी इनमें से कौन सा नेचुरल पॉलीमर है। तो नेचुरल पॉलीमर्स हमारे वे पॉलीमर्स होते हैं जो नेचर से प्राप्त होते हैं। तो ऑप्शन दिए हुए हैं starch, PVC, nylon and bakelite. तो हमारा जो स्टार्च होता है ये हमारा नेचुरल पॉलीमर्स होता है क्योंकि ये नेचर से प्राप्त होता है। तो ऑप्शन होगा आपका इस ए यानी स्टार्च। नेक्स्ट Question है कि नायलॉन है। ऑप्शन है पॉलीएस्टर, पॉलीएमाइड, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल या फिर पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो आंसर है आपका बी यानी पॉलीएमाइड, क्योंकि नायलॉन एक पॉलीएमाइड होता है। यदि आपने थ्योरी को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपने ये भी पढ़ा होगा कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के बारे में, क्योंकि पॉलीमराइजेशन रिएक्शन जो होती है वो आपकी टू टाइप्स की होती है, addition polymerization and condensation polymerization. जिसमें से जो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होते हैं ये वे पॉलीमर्स होते हैं जिनमें मोनोमर यूनिट डिफरेंट होती हैं, जो डिफरेंट मोनोमर यूनिट से मिलकर बनते हैं। जैसे कि अभी हमने पढ़ा था नायलॉन सिक्स सिक्स, जिसमें हमने टू मोनोमर यानी टू डिफरेंट मोनोमर यूनिट का यूज़ किया था, जिसके बाद हमारा फॉर्मेशन हुआ था नायलॉन सिक्स सिक्स का। तो इसके जो एग्जाम्पल है वो है polyamide, polyester and bakelite. Polyamide में एमाइन ग्रुप प्रेजेंट होता है, इसके एग्जाम्पल है नायलॉन, जैसे कि आपका nylon six and nylon six six. तो Question में हमें यही पूछा था कि नायलॉन है तो नायलॉन एक पॉलीएमाइड है। तो यदि आपने थ्योरी पढ़ी होगी तो आपको इसका आंसर पहले से ही पता होगा।
इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट है कि कौन सा कृत्रिम बहुलक है? तो आंसर है आपका डी यानी पॉलीस्टाइरीन, क्योंकि स्टार्च, सिल्क एंड प्रोटीन जो होते हैं ये आपके प्राकृतिक बहुलक यानी नेचुरल पॉलीमर होते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट Question. नेक्स्ट Question है कि इनमें से कौन प्राकृतिक बहुलक के रूप में है, यानी इनमें से कौन से नेचुरल पॉलीमर हैं? तो प्रोटीन, सेलुलोज एंड रबड़ ये तीनों ही आपके नेचुरल पॉलीमर है, क्योंकि प्रोटीन, सेलुलोज एंड रबड़ ये तीनों ही आपके नेचुरल नेचर से प्राप्त होते हैं। तो ऑप्शन होगा आपका टी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.